Welcome to new lesson. आज के लेसन में मैं आपसे एक बहुत ही बहुत ही ज्यादा जरूरी चीज के बारे में बात करने वाला हूं। अगेन इसके बारे में मैंने पहले भी आपसे बात की है, but this thing is so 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 important कि इसकी समझ आपको बहुत ही ज्यादा जरूरी है अगर आप किसी भी टाइप का मार्केटिंग कैंपेन रन कर रहे हो या आप किसी भी कंपनी को ग्रो करना चाहते हो। सी, इस साल हम आई I mean mean, uh, जो हमारा फाइनेंशियल ईयर खत्म होने वाला है इस साल, राइट, मार्च में जो खत्म होगा, सो हमारा कुछ दो करोड़ का रेवेन्यू होगा, राइट। सो जब भी आप किसी भी कंपनी को ग्रो करना चाहते हो तो आपको दो तीन चीजें समझनी बहुत ज्यादा जरूरी है। दो तीन चीजें हैं जो कि ये डिसाइड करती हैं कि क्या आप कंपनी को ग्रो कर पाओगे या नहीं कर पाओगे, राइट। सो देखो, एक चीज है ग्रोथ वर्सेस प्रॉफिटेबिलिटी, ठीक है जी। अब इसका मतलब क्या है कि सपोज करो कि आप क्या चाहते हो कि आपकी कंपनी हर साल 40% रेवेन्यू ग्रोथ करे, आपकी कंपनी हर महीने 10% रेवेन्यू ग्रोथ करे, whatever your goal may be, है ना। तो जब आप ग्रोथ के लिए पुश करते हो, जब आपको ज्यादा से ज्यादा ग्रोथ चाहिए, then you have to spend a lot of money on marketing, ठीक है। और जब आप ग्रोथ पे फोकस हो तो आप प्रॉफिटेबल नहीं हो सकते, राइट। अगर होगे भी तो बहुत कम प्रॉफिटेबल होगे। आपने स्टार्टअप्स देखे होंगे जितने भी आप देखते हो कि भाई इतनी ग्रोथ हो रही है but they are in loss. Why they are in loss? Because वो फोकस है उनका ग्रोथ पे, और जब वो ग्रोथ पे फोकस करेंगे then they have to spend a lot money in marketing, sales, और जब ये करेंगे वो then again profitability down होगी, राइट। सो आपको तो ये डिसाइड करना पड़ेगा कि आप क्या चाहते हो, are you going for growth और प्रॉफिटेबिलिटी। अगर आपको प्रॉफिटेबिलिटी के लिए जाना है then आपका जो स्पेंड है वो कम होगा, मार्केटिंग स्पेंड कम होगा और आप प्रॉफिटेबल होगे। बट यहां भी एक कैच है, अगर आपने जस्ट अपना बिजनेस स्टार्ट किया है then आपको कोई जानता नहीं है, है ना। अगर आपको कोई जानता नहीं है तो आपको कोई प्रोडक्ट क्यों खरीदेगा? तो लोग आपको जानेंगे कैसे? जब आप मार्केटिंग पे स्पेंड करोगे। और इनिशियली जब आप ज्यादा मार्केटिंग पे स्पेंड करोगे ताकि लोग आपको ज्यादा से ज्यादा जाने, तो अगेन आपकी प्रॉफिटेबिलिटी अच्छी नहीं होगी, है ना। प्रॉफिटेबल आप कब होगे? प्रॉफिटेबल होगे आप जाके लेटर स्टेज पे, जब आपका एक ब्रांड एस्टेब्लिश हो जाएगा, जब लोग आप पे ट्रस्ट करते हैं और जब लोग आपके प्रोडक्ट और आपकी सर्विसेज को you know Google करके या वर्ड ऑफ माउथ आपका इतना है कि वो आपके प्रोडक्ट या सर्विसेज खरीद रहे हैं, राइट। तो एक तो ये कॉन्सेप्ट आपको जरूर पता होना चाहिए। दूसरी चीज, एक्विजिशन कॉस्ट। अब एक सिंपल एग्जांपल से समझना कि क्यों कंपनीज ग्रो नहीं कर पाती, क्यों ब्रांड नहीं बना पाती। होता क्या है कि जब आप इनिशियली कस्टमर्स अक्वायर करते हो तो सपोज करो कि आप एक टी शर्ट बेच रहे हो, आपकी टी शर्ट है 300 की, है ना, और सेल है 300 की, मतलब सेलिंग प्राइस है 300 रुपए, और इसको बेचने का खर्चा आ रहा है, मतलब कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन जो है, इनिशियल कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, वो आ रहा है आपका 400, राइट। अब देखा जाए तो आप हर सेल पे नुकसान पे हो। क्यों नुकसान पे हो? क्योंकि 300 की तो आप टी शर्ट बेच रहे हो और आपके आ कितने रहे हैं पैसे, 400। और ये भी जो आप 300 की बेच रहे हो, ये सारा आपका प्रॉफिट नहीं है, इसके अंदर आपका manufacturing cost, operations cost, delivery cost, ये कॉस्ट, वो कॉस्ट, ये सब हटा के बहुत कम प्रॉफिट बचता होगा। बट आपकी इनिशियल कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है 400, तो आप तो बहुत गंदे लॉस में जा रहे हो। बट ये आपकी इनिशियल कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है भाई, इनिशियल कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। आप बाद में ये जो बंदे टी शर्ट खरीद रहे हैं इनको रीसेल भी तो करोगे, प्लस जो आपकी ऑडियंस बिल्ड हो रही है, जब आप टी शर्ट बेचने के लिए एड चला रहे हो, 400 में टी शर्ट एक बिक रही है, तो आपकी ऑडियंस भी तो बिल्ड हो रही है ना, इस ऑडियंस को भी आप रीमार्केटिंग करोगे, राइट। अब इनको जब रीमार्केटिंग करोगे तो सेल सस्ती आएगी, इनिशियल जो आपका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है वो कम होगा, है ना। तो इनिशियल जो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है, यूजर को लाने का जो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है, वो हमेशा प्रॉफिटेबल नहीं होता। वो ऐसा नहीं हो सकता कि सौ, चार सौ रुपए की टी शर्ट बेचनी है और 200 रुपए में आ रहा है, ये हमेशा नहीं हो सकता, इससे बिजनेस स्केल नहीं हो सकते। और डेली की 10 टी शर्ट बेचनी है तो ये काम कर सकता है, डेली की 15 टी शर्ट बेचनी है तो ये काम कर सकता है, बट यू कैनॉट स्केल। जब स्केल करना है तो इनिशियल कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में ज्यादा पैसे फूकने पड़ेंगे। बट आपको कोशिश क्या करनी है कि आपके साथ ज्यादा से ज्यादा क्या सिचुएशन रहे, आप ब्रेक इवन पे बेचो, है ना। इनिशियल कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कोशिश करो कि अगर जितना रिवेन्यू है उतने की ही टी शर्ट जाए, right. Initial cost of acquisition break even पे अगर आप रहो, लॉस पे ना रहो तो बेस्ट है वो। अगर आप थोड़े से लॉस पे भी हो तो डज नॉट मैटर। अब लोगों के बिजनेसेस फेल क्यों होते हैं? वो डेली एक कोशिश में रहते हैं कि ठीक है डेली 1000 लगाता हूं और 5000 रुपए कमा लेता हूं, ऐसे काम नहीं होता, है ना। इनिशियल कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में हमेशा लॉस होता है, बट आप इन्हें रीसेल करोगे, अपसेल करोगे, फ्यूचर में वहां से प्रॉफिट होगा, प्लस आपकी ऑडियंस बिल्ड हो रही है उसे रीमार्केटिंग करोगे, वहां से प्रॉफिट होगा, राइट। ये दो कॉन्सेप्ट आपको समझने बहुत जरूरी है, चाहे आप अपने बिजनेस के लिए कर रहे हो काम या किसी क्लाइंट के लिए। ठीक है जी, thank you so much for watching this lesson.